नमस्ते, मैं डॉक्टर कंचन गुप्ता आज आप सबको महामहालया की शुभकामनाएं देती हूँ। अब महामहालया के साथ देवी का भी अवतरण इस धरती पर हो रहा है। इन नवरात्रों में देवी के नौ रूपों का वर्णन होता है, ध्यान पूजन होता है। तो वे नवदुर्गा क्या हैं? प्रथमं शैलपुत्री च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्मांडेति चतुर्थकं पंचम स्कंदमातेति षष्ठं कात्यायनीति च सप्तम कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमं नवम सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रकीर्तितः। उक्ता नेतानि नामानि ब्रह्मणैव महात्मना अग्निना दहमानस्तु शत्रु मध्ये गतो रणे विषमे दुर्गमे चैव भयार्तः शरणं गतः। न तेषां जायते किंचित् शुभं रणसंकटे नापदं तस्य पश्यामि शोक दुःख भयं नाही। यस्तु भक्त्या स्मृता नूनं तेषां वृद्धि प्रजायते। ये त्वां स्मरन्ति देवेशी रक्षसे ता न संशया। माँ भगवती शैलपुत्री कहलाती हैं क्योंकि वे पर्वत राज की कन्या हैं। वे बैल पर असवार हैं और हाथों में त्रिशूल धारण करती हैं। माँ का दूसरा रूप ब्रह्मचारिणी है, जो स्वयं माँ सरस्वती है, जो हाथों में कमंडल और अक्षमाला जप की माला धारण करती हैं, जिन्होंने स्वच्छ श्वेत वस्त्र धारण किए हैं। माँ ब्रह्मचारिणी सच्चिदानंद में ब्रह्म स्वरूप की प्राप्ति करवाती हैं। तीसरा रूप चंद्रघंटा माँ का है। उनकी घंटा में चंद्रमा स्थित है। देवी का चौथा रूप कूष्मांडा है, जो अपने उदर में त्रिविध तापयुक्त संसार को धारण करती हैं। पंचम रूप स्कंद माता हैं, जो सनत कुमार अर्थात कार्तिक मुरुगन की माता हैं। षष्ठम रूप कात्यायनी देवताओं के कार्य को सिद्ध करने के लिए कात्यायन मुनि के आश्रम में प्रकट हुई थी। कात्यायनी माँ कात्यायन मुनि की कन्या हैं। सप्तम माँ कालरात्रि काल की भी विनाशिका हैं। सप्तम महागौरी हैं, जिनका वर्ण गौर सुंदर, उज्जवल, आकर्षक है। इन्हीं महागौरी की पूजा माता सीता ने की थी एवं भगवान राम जैसे पति की प्राप्ति हुई थी। अष्टम सिद्धिदात्री सिद्धि एवं मोक्ष प्रदान करती हैं। जो देवी के इन नौ रूपों का स्मरण करता है, वह शोक, दुख, भय, संताप, रोग से विमुक्त हो जाता है और देवी अपने भक्त का रक्षा कवच बनती हैं। देवी के स्मरण से शत्रुओं का नाश होता है और सौभाग्य का अभ्युदय होता है। आशा करती हूँ कि आप भी देवी के अद्भुत रूप से प्रभावित होकर उस देवी का स्मरण चिंतन करेंगे, उसके गुणगान का गायन करेंगे और सौभाग्य के पात्र बनेंगे। इस प्रस्तुति को सुनने के लिए आप सबका धन्यवाद धन्यवाद।